हरिओम मित्राणि नमो नमः। स्वागतम सर्वेषां तत्र भवताम अस्मिन् संस्कृत विषय अध्ययन यूट्यूब माध्यमे। स्वागत है मित्रों आप सभी का। आज से हम छंद पढ़ने जा रहे हैं। छंद विषय सभी के लिए महत्वपूर्ण विषय है। यह विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में भी लगाया गया है और वैसे भी संस्कृत पढ़ने वाले, हिंदी पढ़ने वाले और अन्य विभिन्न विषयों को पढ़ने वाले व्यक्तियों को छंद को जानना ही चाहिए। तो छंद का जो आगे छंदों के नाम, छंदों की जो लक्षण, उदाहरण हम इससे अगले वाले वीडियो में पढ़ेंगे। आज वाले वीडियो में हम छंद शब्द का सामान्य परिचय पढ़ने जा रहे हैं। आपने शीर्षक में देखा होगा सामान्य परिचय। तो सामान्य परिचय हम आज अच्छी प्रकार से बताएंगे, क्योंकि हम बीच में से यदि किसी चीज का प्रारंभ करते हैं, उसको जानने का प्रयास करते हैं तो नहीं जान पाते हैं। अब जैसे हम कोई आर्य छंद पढ़ना है, वसन्ततिलका पढ़ना है, तो उसमें कई पारिभाषिक शब्दावली आ जाती, कोई शब्द आ जाता तो हम उनको नहीं जान पाते, इसलिए हम उस छंद को पहचान भी नहीं पाते।
आप प्रारंभ करें मंगलाचरण।
तो आज हम उससे पहले उस छंद में प्रयोग किए जाने उन शब्दों का अर्थ क्या है, उनको प्रयोग क्यों किया जाता है, उनको जानेंगे। इसीलिए हम अपने लक्ष्य तक पहुंच पाएंगे। यदि हमें कोई लक्ष्य प्राप्त करना हो तो उससे पूर्व, अर्थात कोई मंजिल प्राप्त करनी हो तो उससे पूर्व वाली सीढ़ी को हमें देखना पड़ता है, यानी कि सीधे मंजिल पर नहीं जाना है। तो इसलिए हम प्रारंभ से छंद शब्द के इस छंद में छंद छ न द ये क्यों है, ये शब्द क्या है, शब्द का अर्थ तक हम जानेंगे। तो आप सभी हमारे साथ बने रहें, अच्छी प्रकार से अध्ययन करें। यदि आप पूरी तरह अच्छी प्रकार से वीडियो देखते हैं, मन लगा करके पढ़ते हैं, तो तभी आपको समझ में आएगा, तभी आप सभी का लाभ है। तो आज के विषय में अब हम विषय की ओर बढ़ते हैं। तो चार प्रश्नों को हम आज हल करेंगे, चार प्रश्नों की व्याख्या करेंगे। इन चार प्रश्नों को रखा गया है, इनके माध्यम से आप छंद के बारे में समस्त जानकारी संक्षिप्त रूप में जान जाएंगे। क्या है प्रथम प्रश्न है मित्रों हमारा, छंद शब्द का अर्थ, व्युत्पत्ति व रचयिता। तीन चीजों को जानेंगे। छंद शब्द का अर्थ क्या है, व्युत्पत्ति यानी कि किस कारण से ये छंद कहा गया है, व्युत्पत्ति जानेंगे, और उसके रचयिता कौन है ये जानेंगे। दूसरा प्रश्न है छंद के भेद। छंद के भेद यानी कि छन्दके प्रकार, छंद कितने प्रकार का होता है और भेद कौन से हैं, वो दो है, वृत्त और जाति। इन दोनों का हम यहाँ पर वर्णन करेंगे, उनको बताएंगे। फिर तीसरा प्रश्न है छंद में प्रयोग किए जाने वाले शब्दों का अर्थ। छंद में जैसे प्रयोग किए जाते हैं ना, लघु, गुरु, गण, यति, विराम, रस इत्यादि जो भी होते हैं, पाद, इन चीजों को हम जानेंगे इसके माध्यम से उनका अर्थ क्या होता है। चौथा प्रश्न हमारा है, गण व्यवस्था क्या है, लघु गुरु कैसे पहचाने। इसके सरल ट्रिक के माध्यम से श्लोकों को न बताते हुए एक दूसरी सरल संक्षिप्त ट्रिक के माध्यम से मैं आपको समझाने का प्रयास करूंगा। तो अब इन चारों प्रश्नों को अच्छी प्रकार से हम हल करना आरंभ करते हैं। तो सर्वप्रथम मित्रों हमारा क्या है प्रश्न है, छंद शब्द का अर्थ क्या है। मित्रों आप सभी जानते हैं जितने भी हमारे शब्द बने हैं, हमारे सामने समक्ष जो शब्द हैं वो शब्द किसी न किसी धातु से ही बने हैं। तो अर्थात किसी न किसी धातु का अर्थ होता है क्रिया, तो किसी न किसी धातु से ही या क्रिया से ही वो बने। तो छंद शब्द बना है, यहां पर नीचे लिखूंगा मैं, आप सभी देख सकते हैं। छंद शब्द चदी धातु से बना है। चदी धातु, चदी धातु मूल चदी होता है क्योंकि इसमें अनुस्वार भी होता है। मूल शब्द लिखे जाते थे तो सब समस्त अक्षरों के ऊपर अनुस्वार होता था। अब वर्तमान में प्रचलन नहीं है तो वो हट गया। जिस प्रकार भवती में भू धातु होती है, करोति में क्री धातु होती है, ठीक है, क्रीडति में क्रीड धातु होती है, खादति में खाद धातु होती है, उसी प्रकार छंद इस शब्द में चदी धातु है, ठीक है। अब सभी धातुओं का अर्थ भी होता है, खाद का खाना, क्रीड का खेलना, भू का होना, क्री का करना। उसी प्रकार इस चदी धातु का अर्थ क्या है? चदी धातु का अर्थ है आह्लादन करना। चदी आह्लादने, चदी आह्लादने और चदी संवरणे, ये दो अर्थ इस धातु के हैं। अब क्यों इन अर्थों के माध्यम से ही क्यों ये धातु इन दो अर्थों को ही क्यों ग्रहण करती है वो हम जानेंगे। मित्रों चदी धातु है वो किसी भी पाणिनीय के किसी सूत्र के द्वारा चौ को छ हो गया, इसलिए वो छदी हो गया है। फिर उपदेश से अजनुनासिक से इत होकर के मात्र हमारा क्या बच जाता है, छद बच जाता है, छद धातु, ठीक है, इस प्रकार से बच जाता है। तो छदी आह्लादने, आह्लादने अर्थ में आह्लादन होता है आनंदित करना, किसी चीज को क्या करना, आनंदित करना, उसको माधुर्यता प्रदान करना। जब हम किसी छंद को पढ़ते हैं, किसी लय को गाते हैं, कविता को गाते हैं, तो उसको गा करके हमें क्या आनंद की प्राप्ति होती है, मधुरता रहती है, मन एकाग्र रहता है। तो छंद आह्लादन अर्थ में है पहली बात। दूसरे किस अर्थ में, संवरण अर्थ में। संवरण अर्थात ढकना। ढकना कहने का मतलब है एक छोटे से श्लोक के माध्यम से एक छोटे से श्लोक के माध्यम से विभिन्न ज्ञान को ढका जाता है, बहुत सारे ज्ञान को ढका जाता है। अर्थात हम बहुत कुछ बताना चाहते हैं तो मात्र एक श्लोक से बता देते हैं कि इस श्लोक में क्या क्या है। अगर हम वैसे लिखना चाहें तो गद्य लिखते हैं, बहुत कुछ लिखना पड़ता है, और यदि हम एक श्लोक बनाते हैं, श्लोक के माध्यम से हम बहुत कुछ ढक लेते हैं, उसके माध्यम से हम बता देते हैं। तो दो काम करता है छंद, क्या? एक आह्लादन करता है, आनंद प्रदान करता है जो गाता है, जो सुनता है उसको, और संवरण यानी कि ज्ञान को ढकता है। ज्ञान को ढकता है उस प्रकार विक्षेप शक्तियों के माध्यम से ढकता नहीं है, अर्थात एक समष्टि रूप में प्रस्तुत होता है श्लोक, जिसको छंद कहते हैं। ठीक है मित्रों, तो ये तो इसका अर्थ हो गया, छंद शब्द का अर्थ हो गया। ठीक है मित्रों, अब दूसरा जो है इसका हमारा दूसरा बिंदु है छंद शब्द की व्युत्पत्ति क्या है। अब व्युत्पत्ति के विषय में जानते हैं। व्युत्पत्ति के विषय में जो कात्यायन ऋषि हैं वो कहते हैं, उनकी जो व्युत्पत्ति है वो कहते हैं यदक्षर परिमाणम तच्छंदः। यत अक्षर परिमाणम तच्छंदः। यत माने जो, अक्षर माने अक्षर का जो ये शब्द लिखे हैं पद, उन अक्षरों का परिमाण जहां पर होता है, परिमाण माने मापन, नापा जाता है, इसमें कितने अक्षर हैं, कितने पाद हैं। तो यत अक्षर परिमाणम, जहां छंद का परिमाण होता है, मापा जाता है, उसका नापतोल किया जाता है, कहाँ कितने हैं, कितने गण हैं, क्या हैं, तो तत्छंद वह छंद है। ठीक हो गया। कात्यायन का क्या कथन है? यदक्षर परिमाणम तत्छंदः। एक बार लिख देता हूं, यदक्षर परिमाणम तत्छंदः। ये कात्यायन जी की व्युत्पत्ति है। व्युत्पत्ति पढ़ रहे हैं हम, तो यह कात्यायन ने कहा है, क्योंकि परीक्षा में पूछा जा सकता है यह जो परिभाषा है किसके अनुसार है, तो आप देख सकते हैं, लिख सकते हैं, इसको उतार सकते हैं अपने मस्तिष्क में और पुस्तकों बुक में, कॉपी में। यदक्षर परिमाणम तत्छंदः कात्यायन का कथन है। दूसरी व्युत्पत्ति है यास्क की, जो महर्षि जो आचार्य यास्क हैं जिन्होंने निरुक्त की रचना करी है, तो वो कहते हैं छंदांशी छादनात्, क्योंकि उनके सारे जो भी व्युत्पत्ति हैं इसी प्रकार की हैं। तो जैसे बोलते हैं ना, आचार्य की व्युत्पत्ति करते हैं, आचार्य आचारम ग्राह्यति आचिनोति अर्थान आचिनोति बुद्धिम, इस प्रकार से आचार्य की व्युत्पत्ति, विभिन्न शब्दों की उन्होंने व्युत्पत्ति करी है। और उन्होंने छंद की व्युत्पत्ति क्या करी है, छंदांशी, मार करें, छंदांशी छादनाथ। मित्रों ये जो परिभाषा है ये यास्क जी की है, यास्क निरुक्त के कर्ता जो है। यद तो छंदांशी छादनात्, छंदांशी मतलब छंदः छंदसी छंदांशी, छंदांशी एक प्रथमा बहुवचन और द्वितीय बहुवचन में बनता है। तो छंदांशी यानी कि जो छंद है, जो छंद होते हैं वो क्या होते हैं, छादना, छादन करते हैं। छादन करते हैं मतलब जो हमने अब ऊपर पढ़ा था, जो एक समष्टि रूप से ज्ञान को ढके हुए होते हैं, ज्ञान को समष्टि रूप में प्रस्तुत करते हैं, अर्थात एक समूह के रूप में जो ज्ञान को प्रस्तुत करते हैं वो छंद कहलाते हैं। छादनात् छंदांशी ऐसा हो जाएगा यास्क के अनुसार। और जो ये क्या कहते हैं कात्यायन है, इनके अनुसार है यदक्षर परिमाणम तत्छंद, अर्थात यद अक्षर परिमाणम तत्छंद, वह छंद है। तो इस प्रकार से ये दोनों क्या होगी, व्युत्पत्ति होगी, परिभाषाएं होगी। अब हम तीसरा बिंदु जानेंगे। तीसरा बिंदु है जो छंद शास्त्र है उसके रचयिता कौन है। मित्रों वैसे तो छंद दो प्रकार के होते हैं, सर्वप्रथम वैदिक छंद और लौकिक छंद। तो हम लौकिक छंदों को पढ़ रहे हैं क्योंकि परीक्षाओं में लौकिक छंदों को ही लगाया गया है और लौकिक छंद हमें अवश्य रूप से जानने चाहिए, वैदिक भी जानने चाहिए, लौकिक सर्वप्रथम जानने चाहिए। तो रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता वैसे तो जो पाणिनीय शिक्षा है उस पाणिनीय शिक्षा के रचनाकार भी हम पिंगल को ही मानते हैं और छंद शास्त्र के रचयिता को भी हम पिंगल को ही मानते हैं। उन दोनों पुस्तकों के, दोनों शास्त्रों के, दोनों उन शब्द ज्ञान के दोनों शास्त्रों के जो रचयिता है कौन है? पिंगलाचार्य। पाणिनि शिक्षा और छंद शास्त्र। तो जो पाणिनीय शिक्षा है उसमें कहा गया है छंदः पादौ तु वेदस्य। उन्होंने कहा छंदः पादौ तु वेदस्य, जैसे जिस प्रकार से जो वेद पुरुष है उस वेद पुरुष के छह अंग बताए गए, शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष। तो छंद जो है वो वेद पुरुष का पैर है। छंदः पादौ तु वेदस्य, अर्थात वेदस्य पादौ छंदः। वेद का जो पैर है, पैर मतलब चलना, जो चलना सिखाता है, वेद को पढ़ना सिखाता है, किस प्रकार से पढ़ा जाए, छंद व्यवस्था क्या है, तो वो क्या है, वो छंद है। तो क्या कहा, छंदः पादौ तु वेदस्य, ये पाणिनि शिक्षा में कहा गया है। और तो इसी फिर जो इसके रचयिता कहलाते हैं वो स्पष्ट रूप से रचयिता जो होते हैं वो पिंगलाचार्य है। पिंगलाचार्य ये रचयिता छंद शास्त्र के हैं, आप सभी लिख सकते हैं। तो मित्रों यह पहला जो प्रश्न है हमारा यहाँ पर संपूर्ण हुआ। दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। याद रखें छंद शास्त्र के जो प्राचीन जो रचनाकार मूल हैं, वैसे तो उसके बाद कई छंद शास्त्र रचे गए, जैसे वृत्त रत्नाकर है भट्ट केदार की, इस पर छंदो मंजरी है। इस प्रकार के विभिन्न छंद शास्त्र, छंदो विचिति है, छंदो विंशति है, तो कई तरह के शास्त्र रचे गए हैं। जो मूल छंद शास्त्र का ग्रंथ है जिससे छंद वर्तमान में हमारे समक्ष दिखाई पड़ते हैं वो पिंगलाचार्य द्वारा विलिखित है। मित्रों आज का विषय जो ऐसा है उतना आनंददायक नहीं है, किंतु महत्वपूर्ण ये उनसे भी ज्यादा जो आगे आने वाले हैं, क्योंकि आगे वाले जो हमारे टॉपिक होंगे उसमें हम एक वीडियो में एक छंद को रखेंगे और उस छंद का लक्षण, छंद का उदाहरण और छंद का गायन सिखाएंगे। अर्थात एक छंद को 3-3, 4-4 तरीके से भी गाना आपको सिखाया जाएगा। इसलिए आपको आगे वाले वीडियो में और आनंद आने वाला है। इसीलिए आनंद आएगा जब आप इसको अच्छी प्रकार से समझ लेंगे। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है, आनंददायक नहीं है, तो अच्छी प्रकार से आप पढ़ें। तो दूसरा जो मित्रों हमारा बिंदु है वो क्या है, छंद के भेद क्या है। भेद यानी कि प्रकार, छंद कितने प्रकार का होता है। तो छंद कितने प्रकार का होता है, तो बताया वृत्त और जाति, दो भेद हैं। छंद शास्त्र के कितने भेद हैं? दो। प्रथम है वृत्त और जो द्वितीय है वो है जाति। ये दो भेद सर्वप्रथम किए गए हैं और जो प्रसिद्ध हैं। मित्रों जो वृत्त है उस वृत्त का ही अपर नाम है वार्णिक छंद, वार्णिक छंद कहते हैं। ठीक है, अब वार्णिक छंद क्यों कहते हैं वह भी जानेंगे। और जाति का जो अपर नाम है, दूसरा नाम है, दूसरे नाम से जान सकते हैं, उसको कहेंगे, क्या कहेंगे, मात्रिक, मात्रिक छंद।
मात्रक छंद।
ठीक हो गया,
क्या
मात्रिक छंद। अब जाति और वृत्त, वार्णिक और मात्रिक। अब इसको वार्णिक क्यों कहते हैं वृत्त को? वृत्त को वार्णिक इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें वर्णों के आधार पर इसकी पहचान की जाती है, इसको जाना जाता है वर्णों के आधार पर, वर्णों की गणना करके और वर्णों का विराम इत्यादि देख करके इसको पहचाना जाता है, इसलिए इस वृत्त को वार्णिक छंद कहते हैं। और दूसरा जाति जो छंद है उसका मात्रिक नाम है, इसमें मात्राओं के आधार पर इसकी पहचान की जाती है, इसलिए इस जाति को मात्रिक छंद भी कहते हैं। अब आगे मात्रा क्या होती है, किस प्रकार से होते हैं, आगे हम पारिभाषिक शब्दावली में जानेंगे। तो ये दोनों भेद हो गए। अब जो पहला भेद है वार्णिक छंद, इस वार्णिक छंद के पुनः तीन भेद होते हैं। वार्णिक छंद के कितने भेद होते हैं?
हाँ, तीन।
तीन, बहुत तीन ही तीन भेद होते हैं।
पुनः का
तीन भेद कौन से हैं? एक है सम,
समृत, अर्धसमृद्ध।
ठीक हो गया, सम, अर्धसम और विषम। ध्यान रखें ये वार्णिक छंद के भेद हैं, सम, अर्धसम और विषम। अब इनके बारे में भी जानते हैं सम क्या होता है, इनके वृत्त को वृत्त क्यों कहा जाता है ये बताया गया है, और जाति को जाति क्यों कहा जाता है ये भी बता दिया गया है। अब वृत्त के जो तीन भेद हैं, सम, अर्धसम और विषम, तो ये नाम क्यों है ये जानेंगे। सम वो होता है आप सभी जानते हैं प्रत्येक छंद में चार चरण होते हैं। चार चरण यानी कि चार लाइनें होती हैं, स्वतंत्र रूप से चार पाद होते हैं। तो जिस छंद की लाइनों में चारों के चारों पाद समान वर्ण वाले हों, चारों में समान संख्या हो, तो वो समवृत्त कहलाएगा। ठीक हो गया। और जो दूसरा है अर्धसम, अर्धसम उसको कहेंगे जहां पर पहली लाइन, पहला पाद तीसरे पाद के समान और दूसरा पाद चौथे पाद के समान हो, तो उसको अर्धसम। अर्ध माने आधा होता है, सम माने समान, उसमें आधी समानता है, पूर्ण रूप से समानता नहीं है। जैसे सम में थी पूर्ण रूप से समानता थी, क्योंकि उसमें चारों के चारों पाद समान हो रहे थे, इसलिए उसको सम कह रहे थे। अर्धसम इसलिए कहते हैं इसमें पहला पाद तीसरे के समान और दूसरा पाद चौथे के समान होता है, इसलिए इसको क्या कहेंगे, अर्धसमवृत्त कहेंगे। अब आ जाता है विषमवृत्त। विषमवृत्त शब्द से ही पता लग रहा है कि सम का उल्टा विषम। विषम कहने का मतलब जिसमें चारों के चारों पाद अलग अलग हैं। अगर चारों के चारों पाद अलग अलग नहीं हैं, तीन एक जैसे, तीन अलग अलग हैं, एक एक से मिल रहा है, तो उसको भी विषम ही कहेंगे। वैसे परिभाषा शब्द के अनुसार हम जानते हैं विषम वही है जिसमें चारों पाद अलग अलग संख्या है। पहले पाद में एक है, दूसरे में दो है, तीसरे में तीन है और चौथे में चार है। इस प्रकार यदि किसी छंद में स्थिति हमें दिखाई देती है तो वो विषम वृत्त कहलाएगा। तो इस प्रकार से इन छंदों का भेद जो हमारा यह दूसरा वाला बिंदु है वो संपूर्ण हुआ। अब मित्रों तीसरा जो बिंदु है वो है हमारा छंद में प्रयोग किए जाने वाले शब्दों का अर्थ। छंद शास्त्र में जब हम छंद को पढ़ते हैं या जानते हैं तो उसमें प्रयोग किए जाने वाले शब्दों का अर्थ क्या है। तो मित्रों सर्वप्रथम जो हमारा शब्द है वो है पाद। पाद किसको कहते हैं? उसको या पाद कहें या चरण कहें, पाद या चरण कुछ भी कह सकते हैं। आप सभी जानते होंगे पाद शब्द का अर्थ होता है पैर, चरण का भी पैर होता है। इस शब्द से आप, इस शब्द को आप जानते होंगे। तो पाद या चरण, इन शब्द को, ये शब्द क्यों कहा जाते हैं, इनका अर्थ क्या है? तो परिभाषा दी है जेयः पादः चतुर्थांशः। ठीक हो गया, जेयः पादः चतुर्थांश अर्थात चतुर्थांशः पादः जेयः, चौथा अंश, किसी भी चीज का जो चौथा भाग होता है उसको कहते हैं पाद, ठीक हो गया, चरण, पाद या चरण दोनों में से कुछ भी कह सकते हैं। चतुर्थ अंश आप सभी जानते होंगे, श्लोक में चार पाद होते हैं, जो उन चार पादों का उनमें से एक पाद होता है, भले वो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा कोई भी हो, उनमें से यदि हम एक को जान रहे हैं तो उसको हम क्या कहेंगे, एक पाद कहते हैं। उसी को हम चरण भी कहते हैं। जैसे हम कहते हैं ना, इस छंद में इतने पाद होते हैं, इस छंद में इतने चरण होते हैं, तो इसीलिए कहते हैं जो चौथा अंश होता है उस चौथे अंशों को गिन करके हम बताते हैं कि इसमें इतने पाद होते हैं। तो इस प्रकार से इस पाद होने के कारण ही श्लोक को पद्य भी कहा जाता है। आप सभी जानते होंगे श्लोक को या तो हम श्लोक कहते हैं या पद्य कहते हैं। कहते हैं किस पद्य में है ये, कौन सा पद्य है इस विषय को समझाने वाला। तो पाद होने के कारण, चारों पादों से युक्त होने के कारण श्लोक को पद्य भी कहा जाता है। फिर पद्य चार पाद होते हैं, आप सभी जानते हैं। तो इन चार पादों में जो पहला और तीसरा और दूसरा और चौथा, ये पूर्व में बताया भी गया है। तो क्या पहला और तीसरा पाद जो होता है वो विषम कहलाता है, क्योंकि ये क्या है, विषम संख्या वाला है दोनों। और जो दूसरा और चौथा है वो सम संख्या वाला है, इसलिए उसको सम कहेंगे। और इनके एक एक नाम और हैं, क्या है, अयुक। अयुक यानी कि जो युक, अयुक यानी कि जो युक नहीं है, अर्थात जो सम नहीं है, अयुक। और दूसरा है युक। तो पहले और श्लोक के किसी भी छंद के पहले और दूसरे पाद को विषम या अयुक कहेंगे, और दूसरे और चौथे पाद को, पाद के बारे में जान रहे हैं हम, दूसरे और चौथे पाद को सम या युक कह सकते हैं। तो यह इस प्रकार के जो प्रयोग किए जाने वाले शब्दों में जो पाद शब्द आया था उसकी परिभाषा है। अब अग्रिम जो है, अग्रिम जो हमारा एक जानने वाला विषय है छंद में प्रयोग किए जाने वाला, वो है मात्रा। मात्रा आप सभी जानते होंगे, मात्रा किसे कहते हैं मित्रों। जिस प्रकार व्याकरण शास्त्र में ह्रस्व और दीर्घ, ह्रस्व और दीर्घ को हम जानते हैं, उसी का यहाँ पर छंद शास्त्र में या साहित्य शास्त्र में इन दोनों के नाम परिवर्तन कर दिया। ह्रस्व दीर्घ को लघु और गुरु कहा जाता है, लघु और गुरु। जैसे ह्रस्व है और क्या है, दीर्घ है, तो यहां पर इनको इन नामों से न जानते हुए ह्रस्व को लघु कह देते हैं, यानी कि जिसका अर्थ होता है छोटा, और दीर्घ को कह देते हैं गुरु, गुरु का अर्थ होता है बड़ा।
तो ये इस प्रकार से मात्रा के ज्ञान में ये दोनों चीजें हमारे काम आने वाली हैं। तो जहां पर लघु मात्रा है और जो गुरु मात्रा है, ह्रस्व मात्रा है या दीर्घ मात्रा है, तो इनके ये अपर नाम है मात्राओं के। ह्रस्व को लघु कहा जाएगा छंद में और दीर्घ को गुरु कहा जाएगा, क्योंकि आगे जो छंदों का प्रयोग किया जाएगा, उनका अध्ययन किया जाएगा, तो वहां पर ह्रस्व दीर्घ के बारे में नहीं बताया जाएगा। सीधे जो शब्दों का प्रयोग किया जाएगा वो लघु और गुरु नाम से हम जानेंगे कि लघु क्या होता है, गुरु क्या होता है। अभी ये जाने लघु और गुरु जो होते हैं वो दो मात्राओं के नाम है, इतना हम जाने। अब लघु और गुरु मात्राएं कौन कौन सी होती हैं वो भी हम जान लें, क्योंकि श्लोक में शब्दों को लिखा जाएगा दोनों तरह से, लघु भी लिखे जाएंगे और दीर्घ भी लिखे जाएंगे। तो इसलिए हम इन लघु और दीर्घ का नाम क्या है और उनमें कौन कौन से वर्ण आते हैं वो जानते हैं। तो लघु को हमने कहा था, लघु को क्या कहा था, ह्रस्व को क्या कहा था, लघु कहा था। तो लघु और गुरु। अब लघु मात्राएं कौन हैं और गुरु मात्राएं कौन हैं वो हम जानेंगे। लघु माने होता है छोटा और गुरु माने होता है बड़ा। तो लघु मात्राएं जो प्रयोग की जाती हैं वो हैं अ, ई, उ, री, री और क, की और ह्रस्व कु और क्री। मित्रों इस प्रकार से वैसे अचों के माध्यम से इसकी गणना नहीं हो सकती है क्योंकि ये छंद शास्त्र है। यहाँ पर दूसरे तरीके से हमें जानना होगा। अ जहां पर मात्र अकार होगा, ह्रस्व आकार होगा, यानी कि उसको लघु में लघु कहेंगे। अकार को, इकार को, उकार को और ऋकार को ध्यान रखें। ये इकार ऋकार जो मात्र है ये लघु है, और ऋकार और क, क तो अ के समान ही है तो क है, और की और कु छोटा उ, जिस प्रकार यहाँ पर उ था, और क्रि, ये इतने वर्ण जितने भी 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ये 9 वर्ण जो भी हैं ये लघु के अंतर्गत आएंगे। किसी भी श्लोक में अभी इन शब्दों का प्रयोग किया जाएगा तो इनकी गणना हम लघु में किया करेंगे, तो आप ध्यान रख लें। अब गुरु वर्ण कौन कौन से हैं वो जानेंगे। गुरु वर्ण है इसका ही विपरीत आ और ई, उ, ए और ये ऐ, ओ, अंग और अह, बड़ी री छोड़ बड़ी री नहीं होती इसमें। तो गुरु आकार, ईकार, ऊकार और एकार। मित्रों ध्यान रखें, यह एकार में आप शंका न करें कि यह लघु भी हो सकता है। इसका प्रयोग जहां भी किया जा सकता है इस रूप में प्रयोग किया जाता है इस प्रकार से, और यदि इसका प्रयोग किया जाता है तो इस प्रकार से प्रयोग किया जाता है। तो ये दोनों ही दोनों क्या हैं, गुरु हैं। और ओकार, औकार, अंग और अह, ये किस प्रकार से लघु गुरु होते हैं ये हम आगे जानेंगे। अभी इतना जाने कि इन इन शब्दों की जो संज्ञा होती है लघु होती है, और इन इन शब्दों की जो संज्ञा होती है वो गुरु होती है। इतना हम अच्छी प्रकार से जान लें। अब जो गुरु है, इस गुरु के बारे में और भी कुछ नियम है कि गुरु कहाँ कहाँ होता है। जो लघु शब्द, जो कुछ ऐसे शब्द भी हैं जिनमें हमें शंका होती है कि इसको लघु माने और गुरु माने, तो उसी में कुछ बताए गए हैं। जो वृत्त रत्नाकर में एक श्लोक है, सानुस्वारेश्च दीर्घश्च विसर्गो च गुरुर्भवेत् वर्णः संयोग पूर्वश्च तथा पदांत गोपि वा। इस प्रकार से कहा गया। कहा सानुस्वारैश्च दीर्घश्च, सानुस्वारैः, ये इसका विषय, इसका उदाहरण बन जाएगा। अनुस्वारैः सह, जहां पर जिस वर्ण के ऊपर अनुस्वार होता है, जिस वर्ण के ऊपर क्या होता है, अनुस्वार होता है, वो भले किसी भी वर्ण के ऊपर हो, क के ऊपर हो, ख के ऊपर, समस्त हलों में किसी के ऊपर भी यदि होगा तो वह अगर अनुस्वार नहीं होगा तब तो वह लघु कहलाएगा, और अनुस्वार होगा तो वह दीर्घ माना जाएगा। इस श्लोक रचना में इन शब्दों का ध्यान रखना पड़ता है और श्लोक को पहचानने में भी इन चीजों का ध्यान रखना पड़ता है। तो क्या कहा, सानुस्वारैश्च दीर्घश्च, अर्थात अनुस्वार से युक्त कोई वर्ण होगा तो उसको हम दीर्घ जाने। फिर कहा विसर्गो च गुरुर्भवेत, विसर्ग भी गुरु होता है। जिस वर्ण के साथ यदि हमारे विसर्ग लगे हुए हैं, ये तो विसर्ग कहलाते हैं, यदि जिस वर्ण के पीछे यह दोनों विसर्ग लगे हैं तो उसकी गणना भी किसमें हो जाएगी, गुरु में हो जाएगी, अर्थात वो अक्षर भी बड़ा कहलाएगा, दीर्घ कहलाएगा, गुरु कहलाएगा विसर्ग के अनुसार। फिर कहा वर्णः संयोग पूर्वश्च पदांत गोपि वा तथा पदांत गोपि वा। कहा वर्णः संयोग पूर्वश्च, वर्णः संयोग पूर्वश्च कहने का मतलब है जहां वर्णों का संयोग होता है उन संयोगों का पूर्व वर्ण क्या हो जाता है, दीर्घ हो जाता है, गुरु हो जाता है। जैसे जैसे यहां पर कठिन शब्द बता देता हूं मैं, वैसे तो आपको पता चल ही जाता है। जैसे ये प्र है, प्र लिखा है, यहां पर प और र मिलकर के ये प्र बना है, दो वर्ण है यहां पर संयोग हुआ है। तो इससे पूर्व जैसे हमने क लिख दिया है, इससे इस प्र, प और र से मिला हुआ जो ये प, इसका जो वैसे विस्तृत रूप है वो ये है, प धन र, इनको मिलकर के ये प्र बना है, प्र। तो इसलिए ये क्या हो गया, संयुक्त वर्ण हो गया, इसमें दो वर्ण विराजमान है। तो इससे पूर्व वाला जो क वर्ण है हमारा गुरु हो जाएगा। वैसे तो ये गुरु है ही नहीं, ये तो इसका वर्णन तो हमने लघु में किया गया है, किंतु इसके बाद वाला यदि कोई संयुक्त वर्ण है तो ये गुरु हो जाएगा। जैसे संयुक्त वर्ण ये भी होते हैं, जैसे क्ष, क्ष ये क और श के मेल से बना हुआ है, क और श के मेल से, मूर्धन्य शकार के मेल से बना है, तो इससे पूर्व वाला वर्ण भी गुरु हो जाएगा। क्ष, तिर, ज्यो, इन तीनों वर्णों से पूर्व भी यदि कोई शब्द होगा तो वो सीधे गुरु हो जाएगा, दीर्घ माना जाएगा। यह हम ध्यान रखें। कोई भी शब्द हो जो जुड़े हुए हों, जैसे प्र है, जैसे नृ है, बिल्कुल नहीं चल रहा, निरी है, इसमें न और र जुड़े हैं, इस प्रकार की व्यवस्था जहां पर भी आएगी, जैसे यहां पर यहीं पर दिखा दें, छंद में ही देख लेते हैं, छंद, यहाँ पर न और द का मेल हुआ है तो इससे पूर्व वाला छो क्या हो जाएगा, दीर्घ हो जाएगा, गुरु हो जाएगा। तो यह गुरु को जानने की एक दूसरी व्यवस्था थी। तो मित्रों, छंद में प्रयोग किए जाने वाले शब्दों का अर्थ जो यह हमारा बिंदु था, ये सामान्यतः समाप्त हुआ। अब हम चौथे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चौथा प्रश्न है, गण व्यवस्था, लघु गुरु आदि क्या होते हैं। गण व्यवस्था कहने का मतलब है जो लघु और गुरु, इस प्रकार से जिन गणों को हम जानते हैं वो क्या है। तो मित्रों, आप सभी जानते होंगे 8 गण होते हैं। कितने गण होते हैं? 8 गण। तो उस 8 गण के लिए जो सूत्र बनाया गया है विद्वानों ने, बहुत ही सरल है। वो सूत्र है यमाता राजभान सलगा। यमाता राजभान सलगा, ये सूत्र बनाया गया है गणों को पहचानने के लिए, गणों की व्यवस्था को हम किस प्रकार से जानें। तो मित्रों, इसमें कितने वर्ण हैं हम जानेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। हमने तो कहा 8 गण होते हैं, किंतु ये जो 10 हैं ये कैसे हैं? तो अब सबका ज्ञान करेंगे। यगण, य से ले लेंगे हम, य से क्या ले लेंगे? यगण। और मो से ले लेंगे मगण, तो से ले लेंगे तगण, और र से रगण, भ से भगण और नौ से कितने हो रहे हैं, यगण मगण तगण, यगण मगण तगण रगण और जगण। जो रगण है उस रगण के बाद है जो, तो जो से हो जाएगा जगण, जगण के बाद है भगण, भगण के बाद है नगण, और नगण के बाद अंतिम जो हमारा गण है वो है सगण। इस प्रकार से छंद व्यवस्था, गण व्यवस्था है। तो एक चार ऊपर है, चार नीचे हैं। तो य से यगण हो जाएगा, मो से मगण, तो से तगण, रो से रगण, ज से जगण, भ से भगण और नौ से नगण और सौ से सगण। यहां तक 100 तक जो हमारे वर्ण आते हैं वो आठों गण आते हैं, जो गणों को श्लोकों में अभी प्रयोग किया जाएगा। और ल और ग से हम क्या लें, ल से लघु ले लें और ग से गुरु ले लें। तो इन दोनों को मिला करके वैसे कितने गण हो जाते हैं, 10 गण हो जाते हैं। वैसे जो मूल गण है वो कितने हैं, 8 ही हैं। तो ल से लघु और ग से गुरु, इन शब्दों से हम पहचान सकते हैं कि ह्रस्व और दीर्घ का प्रयोग न करके लघु और गुरु का प्रयोग ही करें। तो इस प्रकार से ये गणों के नाम हो गए। ल से आ जाएगा लघु और ग से आ जाएगा गुरु। तो इस प्रकार से ये दसों गण हैं। तो अब अंतिम जो हमारा विषय महत्वपूर्ण बच जाता है वो है कि गणों को पहचाने कैसे, क्योंकि श्लोकों में यही बताया जा सकता है कि इतने गण हैं तो कौन सा श्लोक है, यानी कौन सा छंद है, और यगण क्या होता है, यगण में क्या क्या होते हैं और मगण में क्या क्या होता है, किसी भी वर्ण को पहचानने के लिए क्या बताया। तो आप सभी जानते होंगे लघु और गुरु को पहचानने का चिन्ह क्या है, तो वो जानते हैं
ये भी हाँ।
लघु और गुरु।
नया ठेका पुराना?
ये जो आई का चिन्ह लगाया जाता है वो लघु के लिए प्रयोग किया जाता है, और जो एस का प्रयोग किया जाता है ये अवग्रह जैसा होता है।
ये गैस गैस एजेंसी के वहाँ
इस अवग्रह का प्रयोग हम किसके लिए करते हैं, अवग्रह जैसा जो होता है वो क्या, गुरु के लिए।
वहीं से सुबह आज क्लास लगती है 11 बजे तक, फिर मैं
जहां पर इसका प्रयोग किया गया है इसको गुरु जाने, और जहां पर इसका प्रयोग किया गया है उसको लघु जाने।
मैं कह रहा हूँ वहाँ पुराने वाले ठेके के आगे दोनों गोदाम भी है।
इस प्रकार से हम श्लोक को पहचान सकते हैं, छंद को पहचान सकते हैं। तो अब हम ये कैसे जाने कि यगण, मगण, तगण, रगण, जगण, भगण, नगण, सगण, इनमें कौन कौन से ये आई और एस का प्रयोग किया जाता है। जैसे कोई पूछ लेता कि जगण में क्या होता है, कोई भी शब्द उठा करके पूछ लेगा, भगण में क्या होता है, नगण में क्या होता है, तो कैसे पहचाने। तो इसका सरल तरीका यही है। वैसे तो श्लोक भी बनाए गए हैं, श्लोक थोड़ा कठिन पड़ता है, तो ये वास्तविक इस सूत्र को लिख करके ही हम इसको हल कर सकते हैं। तो वो सरल तरीका क्या है, जैसे सर्वप्रथम हम जानते हैं, जैसे यगण पूछा है,
थाना है, थाने के बाद में आना है, थाना के पीछे जाना है।
यगण, तो यगण
हाँ, नहीं नहीं, वही मैं बोल रहा हूँ, थाने के है या थाने के बाद में आना है?
में क्या क्या है? शुरू में लघु है, पहला वर्ण लघु है क्योंकि य है, और म आकार है तो ये गुरु हो जाएगा क्योंकि पूर्व में जो हमने वर्णों की गिनती पढ़ी थी आकार गुरु में आया था, और ता तो में भी आकार लगा तो ये भी गुरु हो जाएगा।
ठीक है, देख रहा हूँ।
तो यगण में क्या आएगा? लघु आ जाएगा, मां गुरु आ जाएगा और ता भी गुरु आ जाएगा। इसी प्रकार से दूसरा गण, अब एक घटा देना है, मगण में क्या आ जाएगा? मा तारा, इसमें तीनों गुरु आ जाएंगे, ये भी गुरु आ जाएगा, ये भी गुरु आ जाएगा, ये भी गुरु आ जाएगा। अब एक को हटा देंगे, जिस गण को हमने पहचानना है उसी वर्ण से हम प्रारंभ करें। फिर तगण को हमने जानना है तो क्या हो जाएगा? तगण को जानना है तो गुरु क्योंकि आकार है, और रगण में भी गुरु आकार लगा हुआ है तो ये भी गुरु, और जगण जो है ये ह्रस्व है तो ये लघु हो जाएगा। इस प्रकार से हम आगे की व्यवस्था को भी पहचानें। इसी प्रकार से सगण तक आठों गणों को हम इसी प्रकार से जान सकते हैं। तो हम उस प्रकार एक दूसरा तरीका भी है, या इस प्रकार भी जान सकते हैं। यमाता, यमाता यानी कि यगण हो जाएगा, माता रा इससे हो जाएगा मगण, तारा ज तगण, राज भा, मात्र राजभा का वर्ण का उच्चारण करें तो खुद ही जान जाएंगे। ज भा न जगण, भा न स, भा न स भगण, और न स ल नगण, स ल गा, स ल गा से हम क्या हो जाएंगे? सगण, यानी कि लघु लघु गुरु। इस प्रकार से हम इन गणों को पहचान सकते हैं। तो यही तरीका है कि पूर्व वर्ण को जोड़ें और अगले तीन वर्णों को भी, अगले दो वर्णों को भी जोड़ें, तो इस प्रकार से हम पहचान सकते हैं। और अगला गण यदि हमने बनाना है तो पूर्व के वर्ण को हटा दें, इस प्रकार से हम पहचान सकते हैं।
सब ले लेंगे।
फिर भी यदि किसी को श्लोक की आवश्यकता है तो श्लोक भी भेज दिया जाएगा। वैसे सर्वप्रथम जो बहुत ही अच्छी व्यवस्था है ये यमाता राजभान सलगा, इसको आप स्मरण कर लें तो इस प्रकार से आप याद कर सकते हैं। तो मित्रों जो हमारा चौथा बिंदु था वो था गण की व्यवस्था, लघु गुरु आदि क्या है वो हमने जाना। तो आप सभी को समझ में आया होगा, यह प्रयास यदि सार्थक रहा तो आप सभी को समझ में आना ही चाहिए, यही मैं आशा करता हूं। तो मित्रों आज के वीडियो में यह सामान्य परिचय इतना ही था। तो अगले वीडियो से हम जो दो छंदों के भेद बताए हमने, वृत्त और जाति, यानी कि वार्णिक और मात्रिक, इन दोनों के भेद कौन कौन से हैं, वही छंद हैं हमारे, उनको जानेंगे। तो सर्वप्रथम हम कल से आर्या छंद का आरंभ करेंगे। तो आप सभी का स्वागत है। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। नमः संस्कृताय।